दिल्ली शराब घोटाले में इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है। और MLC के कविता को गिरफतार किया गया था। के कविता के खिलाफ मुख्य आरोप ये है कि वो साउथ लॉबी का हिस्सा थी उन्होंने दिल्ली की उत्पाद शुलक नीती तयार करने में अर्विन केजरिवाल सरकार के मंत्रियों और अन्य लोगों के साथ साजिश रची थी। कविता पर दागी कंपनी इंडो स्पिरिट्स में बेनामी निवेश करने के आरोप है। इडी आरोप लगा रही है कि घोटाले में 100 करोड उपई की रश्वत ली गई थी और पैसा हैत्राबाद से दिल्ली ले जाये गया। के कविता की गिरफतारी के बाद ही जेल में जिसमें उसने केजरिवाल की गिरफतारी की भविश्यवानी की थी। सुकेश ने अपने पत्र में के कविता पर निशाना साथते हुए लिखा था। आदा मजबूत और शक्तिशाली है। मैंने अपने प्रेस रिलीज में दो बाते कही थी। पिछले साल मैंने कहा था कि विधान सभा चुनाओं में बी आरेस तिलंगाना की सत्ता से बाहर हो जाएगी और दूसरा यह कि गिरफतारी और तिहार कलब का हिस्सा बनने के लिए तो ऐसा लग रहा है कि अब दोनों हो चुके है। बीते एक साल में बी आरेस तिलंगाना की सत्ता से बाहर हो गई है और के कविता की गिरफतारी और उनके तिहार कलब का हिस्सा बनने के लिए उल्ती गिनती शुरू हो चुकी। के कविता की गिरफतारी के बाद दिल्ली के सीएम अर्विन केजरिवाल भी बेनकाब होने जा रहे हैं। आपको एक इमानदार सलाह है कि अब कुछ भी छुपाने और इस घोटाला के सरगना और गौड़ फादर अर्विन केजरिवाल को बचाने की कोशिश करने से कोई फा के बूत हैं। मैं सबसे महान तिहार कलब में आपका स्वागत करता हूं। आपके तिहार में लंबे प्रवास के लिए केजरिवाल जी ने सब कुछ ववस्तित किया है। मेरे प्रिये केजरिवाल जी अगला नंबर आपका है। चाहे आप जितनी भी कोशिश कर लें अब हो गया है। ये आपके सभी जूट और नाटक का क्लाइमेक्स है। अब अपने सभी भाईयों और बहनों के पास अपने ही तिहार कलब में आएं। मेरे प्यारे केजरिवाल जी। बताने की केजरिवाल को गिरफतारी से बचाने के लिए आम आदमी पार्टी की लीगल टीम सुप्रीम कोड के चीफ जस्टिस के पास भी पहुँच गई थी। लेकिन एडी ने दो घंटे की पूश्ताज के बाद दिल्ली के सीएम अरविंद केजरिवाल को गिरफतार कर लिया है। इस मामले से जुड़ी हर अगली अपडेट के साथ हम आपके पास आते रहेंगे। टाइम्स नावना भारत डिजिटल की रिपोर्ट